Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पुलिस SI भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार राजस्थान के भूगोल के दोस्तों टॉपिक वाइज टॉप इंपॉर्टेंट प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें मैं आपको दोस्तों चार टॉपिक है वो कंप्लीट करवा चुका हूं। नंबर एक भौतिक विभाग, नंबर दो राजस्थान की प्रमुख जलवायु, नंबर तीन दोस्तों नदियां और नंबर चार सिंचाई परियोजना। आज अपना इसमें पांचवा नंबर का टॉपिक है जिसका नाम है दोस्तों राजस्थान में कृषि संसाधन। और एक टॉपिक के आपको सौ प्रश्न मिल रहे हैं, तो ये सौ प्रश्न देखने के बाद में आपको दोस्तों ये पता लग जाएगा कि आपके आपका जो एक टॉपिक है ये कितना क्लियर है। ठीक है, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न।
राजस्थान में शुष्क खेती उन भागों में की जाती है जहां राजस्थान में शुष्क खेती उन भागों में की जाती है जहां 50 यानी कि वर्षा है वो 50 सेमी से कम हो प्रतिवर्ष। अब कहाँ पर होती है? तो दोस्तों आप सभी को पता है कि जो पश्चिमी राजस्थान है वहाँ पर 50 सेमी से कम वर्षा होती है, तो वहाँ पर शुष्क खेती की जाती है। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए सेकंड नंबर प्रश्न है, साधु सीताराम दास किस किस कृषक आंदोलन से संबंधित थे? तो दोस्तों साधु सीताराम दास है ये बिजोलिया किसान आंदोलन से संबंधित थे, तो इसका right answer A number option सही उत्तर। नेक्स्ट है थर्ड नंबर प्रश्न है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है दोस्तों, अपने को यहाँ पे सुमेलित करना है। देखिए सूची फर्स्ट में दोस्तों यहाँ पे फसल दे रखी है और सूची सेकंड में किस्में दे रखी है, यानी कि कौन सी किस्में किसकी है ये अपने को पता होना चाहिए। देखिए दोस्तों यहाँ पे मक्का, मक्का की किस्म है दोस्तों वो है माही धवल, माही धवल ये मक्के की किस्म है। और दोस्तों यहाँ पे चावल, चावल की किस्म है डागर, सरसों की किस्म है दोस्तों यहाँ पे वरदान, और चना की किस्म है दोहद येलो। ठीक है, समझ में आ गया। मक्का की किस्म है माही धवल, चावल की है डागर, सरसों की है वरदान और चना की किस्म है दोस्तों दोहद येलो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखिए दो चार तीन एक, दो चार तीन एक, तो इसमें बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से राजस्थान का कौन सा कृषि जलवायु प्रदेश सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो कौन सा जलवायु प्रदेश सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो दोस्तों यहाँ पे जो चौथा ए और पांचवा ये जो क्षेत्र है ये दोस्तों हाड़ौती क्षेत्र में आते हैं जहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होती है, तो इसका द नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान में बाजरा अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो राजस्थान में बाजरा अनुसंधान केंद्र स्थित है दोस्तों बाड़मेर में। कहाँ पर है? बाड़मेर में। छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है सिक्स नंबर प्रश्न है, राजस्थान के किस, किस जलवायु प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा होती है? तो दोस्तों कौन से जलवायु प्रदेश में, यानी कि कौन से कृषि जलवायु प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान। आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान, तो इसमें दोस्तों द नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश कौन सा है? तो सबसे छोटा कृषि जलवायु प्रदेश है वो दोस्तों आर्द्र दक्षिणी मैदान है, आर्द्र दक्षिणी मैदान, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है आठ नंबर प्रश्न है, चेपा एक बीमारी है। तो दोस्तों चेपा एक बीमारी है, तो ये किसकी बीमारी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रबी की फसलों की ये बीमारी है चेपा, ठीक है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है नाइन नंबर प्रश्न है, वह फसल जो मृदा में नाइट्रोजन की वृद्धि करती है वह कौन सी है? वह फसल जो मृदा में नाइट्रोजन की वृद्धि करती है वह कौन सी फसल है? तो वो दोस्तों दाल है। कौन सी? दाल, ठीक है। तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कृषि अनुसंधान केंद्र मंडोर कौन से जलवायु सॉरी कौन से कृषि जलवायु प्रदेश में स्थित है? कृषि अनुसंधान केंद्र मंडोर कौन से कृषि जलवायु प्रदेश में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें शुष्क पश्चिमी मैदान में। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, खसरा संबंधित है, यहाँ पे खसरा संबंधित है तो ये किससे संबंधित है? तो देखिए आपने खेती में देखा होगा कि खसरा नंबर, खसरा नंबर होता है, ठीक है। अब अगर आप पटवारी के पास में जाओगे तो आपको पता लग जाएगा कि कौन से खसरा नंबर में आपकी जमीनें हैं, ठीक है। तो ये भूमि का क्षेत्र होता है। क्या होता है? भूमि का क्षेत्र। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। आगे देखिए, माही धवल राजस्थान की किस मुख्य फसल की एक किस्म है? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था माही धवल, ठीक है, और ये किसकी किस्म है? तो ये किस्म है दोस्तों किसकी? तो ये है मक्के की किस्म है। किसकी किस्म है? मक्के की किस्म है माही धवल, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका, ठीक है। और दोस्तों कौन कौन सी होती है मक्के की किस्में? तो माही कंचन, याद रखना माही कंचन, ये भी मक्के की किस्म है। और दोस्तों गंगा, ठीक है, ये भी माही की किस्म है। एक है दोस्तों दक्कन, दक्कन 103, 105, ये भी दोस्तों माही मक्के की किस्म है। और अरुण किरण और प्रभा, ये भी दोस्तों मक्के की किस्म है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए तेरह नंबर का प्रश्न है, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान क्षेत्र में स्थानांतरित कृषि निम्नलिखित में से किस नाम से जानी जाती है? अभी यहाँ पे देखिए जो दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में जो स्थानांतरित कृषि किस अन्य कौन से नाम से जानी जाती है, तो वो दोस्तों वालरा, जो आदिवासी लोग हैं, ठीक है, वो पहाड़ों को काटकर खेती करते हैं, ठीक है, फिर एक बार खेती कर ली, फिर वो दूसरी जगह पहाड़ों को काटकर खेती करते हैं, तो वो स्थानांतरित कृषि कहलाती है वो, और उसको राजस्थान में दोस्तों वालरा के नाम से जानते हैं। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, झूमिंग कृषि प्रणाली मुख्यतः अपनाई जाती है, तो यहाँ पे झूमिंग कृषि प्रणाली मुख्यतः अपनाई जाती है, तो ये अपनाई जाती है दोस्तों मणिपुर मेघालय में, मणिपुर मेघालय में, तो इसमें ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। और झूमिंग कृषि ही दोस्तों इसको अलग-अलग नाम से जानते हैं, ठीक है, जो अपने राजस्थान में वालरा के नाम से और उधर जानी जाती है झूमिंग कृषि के नाम से, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे शोध संस्थान है, सूची फर्स्ट में शोध केंद्र और सूची सेकंड में जिले हैं, यानी कि कौन से शोध केंद्र कौन से जिले में है वो अपने को इसमें बताना है। देखिए धनिया, धनिया शोध केंद्र है ये दोस्तों कहाँ पर है, तो ये अजमेर में है, ठीक है। घोड़ा शोध केंद्र है तो ये कहाँ पर है, तो ये बीकानेर में है। सरसों शोध केंद्र है, या आपने देखा होगा सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर, ठीक है, तो वो यही है, तो सरसों भरतपुर में, और बेड है वो दोस्तों कोटा में। क्या सही है? नहीं, बेड अनुसंधान केंद्र है दोस्तों ये टोंक में है, अविका नगर टोंक में, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, देखिए बेड का यह हो जाएगा टोंक में, अविका नगर टोंक में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ए, स, ब और य, तो इसका राइट आंसर ए, स, ब, य, तो द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में किस फसल के लिए प्रोजेक्ट गोल्डन रेंज का आरंभ किया गया था? राजस्थान में किस फसल के लिए प्रोजेक्ट गोल्डन रेंज का आरंभ किया गया था? तो ये किया गया था दोस्तों मक्का के लिए, ठीक है। तो इसका right answer A number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान के कौन से जिलों को मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना हेतु प्रारंभिक रूप से चयनित या चिन्हित किया गया था?
राजस्थान के कौन से जिलों को मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना हेतु प्रारंभिक रूप से चिन्हित किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कोटा, भीलवाड़ा, उदयपुर। कोटा, भीलवाड़ा और उदयपुर, इनको दोस्तों चिन्हित किया गया था इन जिलों को। तो बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आपने ये प्रश्न कम पढ़े हैं इसलिए आपको ये पूरे के पूरे सौ प्रश्न देखने बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। आप कृषि का टॉपिक है वो कम, बहुत कम पढ़ते हैं और कृषि के प्रश्न में आप गलत भी करके आते हैं परीक्षा में, इसलिए ये सौ प्रश्न देख लिए तो दोस्तों आपका एक भी प्रश्न है वो गलत नहीं होगा कृषि से संबंधित। अठारह नंबर का प्रश्न है, किसान कलेवा योजना का उद्देश्य है। किसान कलेवा योजना का उद्देश्य क्या है? तो वो है दोस्तों इसमें गुणवत्तापूर्ण भोजन, गुणवत्तापूर्ण भोजन। तो इसमें बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान में चेती दमसक गुलाब की खेती किस जिले में होती है? तो दोस्तों सीधा सा है, जो चेती दमसक गुलाब किस जिले में उत्पादित होता है? तो ये होता है राजसमंद में। कहाँ पर? राजसमंद में। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट बीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान के किस जिले में जैतून तेल शोध शोधन संयंत्र स्थापित किया गया है? राजस्थान के किस जिले में जैतून तेल शोध संयंत्र स्थापित किया गया है? तो वो किया गया है दोस्तों बीकानेर में। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बीकानेर। आगे देखिए 21 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला शुष्क पश्चिमी कृषि जलवायु प्रदेश में सम्मिलित किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा जिला शुष्क पश्चिमी कृषि जलवायु प्रदेश में सम्मिलित किया जाता है? तो ये किया जाता है दोस्तों इसमें बीकानेर में। तो इसका right answer the number option सही उत्तर बीकानेर। 22 नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पर स्थित है? काफी बार परीक्षा में पूछा जा चुका है। ये है तबीजी अजमेर में। कहाँ पर है? तबीजी अजमेर में। तो बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका, A number option right answer. Next है तेईस नंबर प्रश्न है, राजस्थान के किस प्रशासनिक संभाग में सर्वाधिक मक्का का उत्पादन होता है? राजस्थान के किस प्रशासनिक संभाग में सर्वाधिक मक्का का उत्पादन होता है? तो ये होता है दोस्तों उदयपुर में। तो इसका right answer A number option हो जाएगा उदयपुर। नेक्स्ट है, जयपुर, अजमेर, दौसा और टोंक जिले किस कृषि जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? जयपुर, अजमेर, दौसा और टोंक जिले किस कृषि जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो ये आते हैं दोस्तों कौन से जलवायु, तो वो है थर्ड बी के अंदर, थर्ड बी के अंदर। तो इसमें बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, खस विशेषकर उत्पादित होती है, तो खस कहाँ उत्पादित उत्पादन होता है खस का सर्वाधिक? तो ये है भरतपुर में होता है इसका सर्वाधिक उत्पादन, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में वालर क्या है?
अब यहाँ पे देखिए वालर, वालर क्या है? तो ये दोस्तों चलायमान खेती, क्या है? चलायमान खेती यानी कि स्थानांतरित खेती, ठीक है। तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नांकित में से कौन सी कृषि पद्धति मृदा अपरदन के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार नहीं है? सॉरी, मृदा अपरदन के लिए जिम्मेदार नहीं है कौन सी कृषि पद्धति? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें बागाती कृषि, बागाती कृषि। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बागाती कृषि, ठीक है। तो इसका right answer A number option. Next है, आगे देखिए 28 नंबर प्रश्न है, राजस्थान की मोठा पादप प्रजाति किस वास का वर्ग है? राजस्थान की मोठा पादप प्रजाति किस वास का वर्ग है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें किस वास का, तो वो है जलवास का, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर है, याद रखना जलवास। नेक्स्ट है, राजस्थान में निम्नांकित में से किस जिले में अफीम का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो अफीम का सर्वाधिक उत्पादन है वो दोस्तों चित्तौड़गढ़ में होता है। कहाँ पर होता है? चित्तौड़गढ़ में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, राजस्थान में कौन सा कृषि जलवायु प्रदेश सबसे बड़ा है? तो वो है दोस्तों एक ए, यानी कि सॉरी आई ए, आई यानी कि आई भी बोल सकते हो आप इसको और एक भी बोल सकते हो। तो आपको इसमें एक ए ये कृषि जलवायु प्रदेश है, ये सबसे बड़ा है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नांकित में से कौन सा जिला उप आर्द्र दक्षिणी मैदानी कृषि जलवायु प्रदेश में स्थित नहीं है? राजस्थान का कौन सा जिला उप आर्द्र दक्षिणी मैदानी कृषि जलवायु प्रदेश में स्थित नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें डूंगरपुर, ठीक है। कौन सा? डूंगरपुर। तो इसका सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। बत्तीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा फल राजस्थान में मुख्यतः सिरोही जिले के द्वारा उत्पादित किया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा फल राजस्थान में मुख्यतः सिरोही जिले द्वारा उत्पादित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है चीकू, ठीक है। सिरोही में क्या होते हैं? चीकू होते हैं। नेक्स्ट है तैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में से किसका प्रयोग कब्ज ठीक करने में किया जाता है? तो किसका प्रयोग कब्ज ठीक करने में किया जाता है? तो वो है अरंडी तेल। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा अरंडी तेल। चौंतीस नंबर प्रश्न है, 2015-16 में राजस्थान में कृषि भूजोतों का औसत आकार क्या था? राजस्थान में कृषि भूजोतों का औसत आकार क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों दो पॉइंट तिहत्तर हेक्टर, दो पॉइंट तिहत्तर हेक्टर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा?
छह नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, इसमें पैंतीस नंबर प्रश्न है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है ये अपने को इसमें बताना है। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे देखिए कपास, ठीक है, कपास में वीरनार दे रखा है, तो ये कपास की जो किस्म है, ठीक है, इसका नाम है वीरनार। ठीक है, नरमा, एक और बता देता हूं इसके साथ में नरमा, ये भी दोस्तों कसा, कपास की किस्म है। गेहूं यहाँ पे माही धवन दे रखा है जो कि इसमें गलत दे रखा है। देखिए गेहूं की कौन कौन सी किस्म होती है, तो कल्याण, सोना, सोनालिका, मालविका, कोहिनूर, ये गेहूं की किस्में हैं। लेकिन यहाँ पे जो माही धवन दे रखा है ये दोस्तों मक्के की किस्म है। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसमें क्या पूछा था कि सुमेलित नहीं है, तो बे नंबर का ऑप्शन है वो सुमेलित नहीं है। चावल की किस्म है दोस्तों मोही सुगंधरा, ये चावल की किस्म है। ठीक है, मोही सुगंधरा या माही सुगंधरा आप बोल सकते हैं। और दोस्तों बासमती चावल होते हैं, परमल चावल होते हैं और चंबल भी चावल होते हैं। ये चंबल किस्म है सारी की सारी ये। ठीक है, आगे देखिए इसमें मक्का, मक्का की किस्म माही कंचन बिल्कुल सही है, तो बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। छत्तीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल राजस्थान के आर्द्र दक्षिणी मैदानी कृषि जलवायु खंड के लिए उपयुक्त नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी फसल राजस्थान के आर्द्र दक्षिणी मैदानी कृषि जलवायु खंड के लिए उपयुक्त नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जीरा। तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा जीरा। आगे देखिए, राष्ट्रीय शुष्क बागवानी अनुसंधान संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो राष्ट्रीय शुष्क बागवानी अनुसंधान संस्थान कौन से स्थान पर स्थित है? तो ये दोस्तों बीकानेर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? बीकानेर में स्थित है। ठीक है, याद रखना बीकानेर में। तो इसका right answer the number option. Next है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल, कौन सी फसल है वो सफेद सोना के नाम से जानी जाती है? तो सफेद सोना के नाम से दोस्तों कपास जाना जाता है। ठीक है, सफेद सोना किसको कहते हैं? कपास को कहते हैं। तो इसमें सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान स्थित है। तो केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान है ये कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, बताइए दोस्तों, अभी मैंने आपको बताया था बीकानेर, the number option सही उत्तर। चालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए भारत को पंद्रह कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र में बांटा गया, इनमें से राजस्थान का अधिकांश भाग किस क्षेत्र में है? तो इनमें से राजस्थान का अधिकांश भाग है ये कौन से क्षेत्र में है? तो ये दोस्तों चौदहवें नंबर के क्षेत्र में है। ठीक है, तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, आगे देखिए, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र राजस्थान के किस स्थान पर स्थित है? तो दोस्तों वो है सेवर भरतपुर। कहाँ पर? सेवर भरतपुर, ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिरवी जाति खेती से जुड़ी है, ये अधिकांशतः किस जिले में पाई जाती है? तो सिरवी जाति है ये अधिकांशतः कौन से जिले में पाई जाती है? तो ये जोधपुर जिले में पाई जाती है सिरवी जाति, छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान के निम्नलिखित कृषि तथ्यों पर विचार कर गलत तथ्य की पहचान करें। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए कौन सा इसमें गलत तथ्य है। देखिए, कपास का सर्वाधिक उत्पादन गंगानगर एवं हनुमानगढ़ में होता है, बिल्कुल सही है। बाजरे के उत्पादन में राजस्थान का देश में प्रथम स्थान है, ये भी सही है। परंपरागत रूप से राज्य में गेहूं खरीफ की फसल है, गलत हो जाएगा दोस्तों, गेहूं है ये रबी की फसल है, खरीफ की फसल नहीं है। राज्य में सॉरी आगे देखिए, राज्य की कृषि मानसून पर निर्भर करती है, बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है, सुमेलित करना है, ठीक है। एक तरफ फसल है, दूसरी तरफ है उच्च उपज किस्म है, यानी कि कौन सी किस्म की किस्म है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले आपको माही कंचन दिख रहा है, तो सीधा सा आप आंख बंद करके इसमें क्या कर देंगे, मक्का। ये किसकी किस्म है, मक्के की, ठीक है। और गेहूं, गेहूं की दोस्तों इसमें किस्म है राज चौदह सौ बयासी। देखिए राज चौदह सौ बयासी, राज तीन हजार सतहत्तर, राज सैंतीस सौ पैंसठ, राज सैंतीस सौ सतहत्तर, ठीक है, राज चार हजार सैंतीस, राज चार हजार तिरासी, ठीक है। ये गेहूं की किस्म है। ये मैंने आपको बताया यहाँ पे सारी की सारी जो हजारों के अंदर नंबर हैं, चौदह सौ बयासी, तीन हजार सतहत्तर, सैंतीस सौ पैंसठ, सैंतीस सौ सतहत्तर, चार हजार सैंतीस, चार हजार तिरासी, ये सभी हैं, ये गेहूं की किस्में हैं, ये भी आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। तो गेहूं की किस्म कौन सी हो जाएगी, राज तीन हजार सतहत्तर। अब आगे देखिए जौ, जौ की किस्म कौन सी है, तो दोस्तों जौ की है आर एच बी तीस, आर एच बी तीस, ये दोस्तों किसकी किस्म है, जौ की। और बचा अपने पास बाजरा, और बाजरे की किस्म है दोस्तों आर डी दो हज़ार पैंतीस, आर डी दो हज़ार पैंतीस, ये बाजरे की किस्म है, ठीक है। और आर सी बी दो, राज एक सौ इकहत्तर, ये भी दोस्तों इसमें याद रखना है, बाजरे की किस्म है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार तीन दो एक, चार तीन दो एक, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित जिलों में से कौन सा एक राजस्थान में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो दोस्तों कौन सा राजस्थान कौन सा एक राजस्थान में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गंगानगर। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, अफीम से संबंधित रॉयल कमीशन निम्न में से किस वर्ष में राजस्थान आया था? अफीम से संबंधित रॉयल कमीशन निम्न में से किस वर्ष में राजस्थान आया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अठारह सौ तिरानवे में। कब आया था? अठारह सौ तिरानवे में। लॉर्ड एमहर्स्ट, लॉर्ड एमहर्स्ट, ठीक है, ने रॉयल कमीशन की स्थापना अठारह सौ तिरानवे में की थी। ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। इसमें देखिए, राजस्थान में कृषि पूर्णतः वर्षा पर निर्भर है, बिल्कुल सही है। राजस्थान में प्रतिवर्ष कम एवं असमान वर्षा के कारण सूखे की स्थिति बनी रहती है, तो दोस्तों इसमें ये भी सही है। क्या सही है? तो दोस्तों सही है। आगे देखिए, कम वर्षा से असिंचित फसलों का उत्पादन प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होता है, तो ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। अब इसमें देखिए, क्या तीनों सही है? नहीं, एक गलत है इसमें। कौन सा गलत है? तो देखिए, पहला ही पहला, राजस्थान में कृषि पूर्णतः वर्षा पर निर्भर है, तो पूर्णतः वर्षा पर निर्भर नहीं है दोस्तों। आपने देखा होगा पश्चिमी राजस्थान के अंदर वहां पर नहरों से सिंचाई की जाती है, ठीक है, तो वर्षा पूर्णतः वर्षा पर तो निर्भर नहीं है, कुछ कुछ वर्षा पर निर्भर है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल ख और ग ही इसमें सही है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर केवल ख और ग, तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में कृषि उपज मंडी अधिनियम कब पारित किया गया? राजस्थान में कृषि उपज मंडी अधिनियम कब पारित किया गया? तो ये पारित किया गया दोस्तों कब? तो उन्नीस सौ इकसठ में। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ में। आगे देखिए, 49 नंबर प्रश्न है, राजस्थान में मरुस्थल विकास कार्यक्रम किस वर्ष में प्रारंभ किया गया? तो कौन से वर्ष में प्रारंभ किया गया राजस्थान में मरुस्थल विकास कार्यक्रम? तो ये उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में प्रारंभ किया गया। तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में। नेक्स्ट है, कौन सा समूह है राजस्थान में खरीफ की फसलों से संबंधित है? तो कौन सा समूह है राजस्थान में खरीफ की फसलों से संबंधित है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो मक्का, बाजरा, ज्वार और अरहर, ये दोस्तों खरीफ की फसलों से संबंधित है, तो इसमें छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। इक्यावन नंबर प्रश्न है, माही कंचन एक किस्म है। तो दोस्तों माही कंचन एक किस्म है, तो ये किस्म है दोस्तों किसकी? मक्का की किस्म है, तो इसमें ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से राजस्थान का कौन सा जिला अफीम उत्पादक नहीं है? तो राजस्थान का कौन सा जिला अफीम उत्पादक नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें अजमेर। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा अजमेर। नेक्स्ट है, राजस्थान के दो अग्रणी कपास उत्पादक जिले कौन से हैं? राजस्थान के दो अग्रणी कपास उत्पादक जिले कौन से हैं? तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं जो कौन-कौन से जिले हैं वो, तो वो है गंगानगर और हनुमानगढ़। The number option सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के चार प्रमुख चावल उत्पादक जिले हैं। राजस्थान के चार चार प्रमुख चावल उत्पादक जिले हैं, तो वो कौन से हैं? तो वो है हनुमानगढ़, बांसवाड़ा, बूंदी, डूंगरपुर। हनुमानगढ़, बांसवाड़ा, बूंदी और डूंगरपुर ये चावल उत्पादक जिले हैं। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में कृषि जलवायु प्रदेश सेकंड बी लूणी बेसिन का संक्रांति मैदान में कौन सा लूणी बेसिन का संक्रांति मैदान में कौन से जिलों का समूह सम्मिलित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जालोर, पाली और सिरोही। जालोर, पाली और सिरोही, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे राजस्थान का पहला जैविक कृषि जिला घोषित किया गया है? निम्न में से किसे राजस्थान का पहला जैविक कृषि जिला घोषित किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों डूंगरपुर को। सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा डूंगरपुर। नेक्स्ट है, राजस्थान में कृषि जलवायु प्रदेश थर्ड बी बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान में कौन सा जिला सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो कौन सा जिला सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो वो है टोंक जिला। तो इसमें सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा टोंक। आगे देखिए, दक्षिणी राजस्थान में श्लेष तथा वर्ण कृषि को जिस नाम से जाना जाता है वह है। दक्षिणी राजस्थान में श्लेष तथा वर्ण कृषि को जिस नाम से जाना जाता है वह है, तो वह है दोस्तों वालरा। ठीक है, तो यहाँ पे वातरा दे रखा है, वालरा करना है आपको। ठीक है, वालरा, तो इसका राइट आंसर वालरा। आगे देखिए 59 नंबर प्रश्न है, राजस्थान के कौन से जिले आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं? तो वो है दोस्तों कौन कौन से जिले?
आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान, तो उसमें कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ तथा सवाई माधोपुर जिले आते हैं। दोस्तों दक्षिणी पूर्वी मैदान की बात हो रही है यहाँ पे आर्द्र की, तो इसमें the number option सही उत्तर। आगे देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड कौन सा है? तो कृषि जलवायु खंड वो कौन सा है? तो वो है शुष्क पश्चिमी मैदानी खंड, शुष्क पश्चिमी मैदानी खंड, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में अफीम का उत्पादन निम्न में से किन जिलों में होता है? राजस्थान में अफीम का उत्पादन निम्न में से किन जिलों में होता है? तो दोस्तों मैंने अभी आपको बताया था चित्तौड़गढ़, चित्तौड़गढ़ के अलावा दोस्तों कोटा और झालावाड़ में इसका उत्पादन होता है अफीम का। तो इसका राइट आंसर से नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान भूमि सुधार व जागीर पुनर्ग्रहण अधिनियम कब लागू किया गया? राजस्थान भूमि सुधार व जागीर पुनर्ग्रहण अधिनियम कब लागू किया गया? ये लागू किया गया दोस्तों उन्नीस सौ बावन में। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन। आगे देखिए, राजस्थान काश्तकारी अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? राजस्थान काश्तकारी अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो ये उन्नीस सौ पचपन में लागू हुआ था। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ पचपन। नेक्स्ट है, निम्न में से क्या राजस्थान की हरित क्रांति से संबंधित नहीं है? दोस्तों यहाँ पे देखिए, क्या राजस्थान है वो हरित क्रांति से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए दोस्तों। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उर्वरकों एवं कीटनाशकों का उपयोग घटना। ठीक है, ये दोस्तों इससे हरित क्रांति से संबंधित नहीं है। एच why we बीजों का उपयोग बढ़ना, सहकारी ऋण सुविधा का बढ़ना, सकल कृषि क्षेत्र का बढ़ना। तो इसका राइट आंसर बे नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें पैंसठ नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसे भूमि सुधार का रूप माना जाता है? तो किसे भूमि सुधार का रूप माना जाता है? तो ये माना जाता है दोस्तों भूजोतों की सीमा का निर्धारण, भूजोतों की सीमा का निर्धारण। सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी पहाड़ी क्षेत्रों में आदिवासियों द्वारा की जाने वाली कृषि को कहते हैं। राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी पहाड़ी क्षेत्रों में आदिवासियों द्वारा की जाने वाली कृषि को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो दोस्तों वालरा कहते हैं। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर वालरा। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों सेवर की स्थापना है वो उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, एपीएमसी अधिनियम राजस्थान के किस उद्देश्य से लागू किया गया था? एपीएमसी अधिनियम राजस्थान में किस उद्देश्य से लागू किया गया था? तो यह लागू किया गया था दोस्तों कृषि उत्पादों के विपणन को सुविधा देने के लिए। सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका। 69 नंबर प्रश्न है, राजस्थान में वालरा कृषि का एक प्रकार है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें स्थानांतरित कृषि, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा राजस्थानी कृषि वैज्ञानिक पद्म भूषण अलंकरण प्राप्त करता है? तो कौन सा राजस्थानी कृषि वैज्ञानिक पद्म भूषण अलंकरण प्राप्त करता है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो वो है आर एस परोदा। तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा, आर एस परोदा। देखिए ए एस परोदा नहीं, आर एस परोदा, ठीक है, द नंबर सह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में, सॉरी, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने राजस्थान में सरसों अनुसंधान निर्देशालय जहां स्थापित किया है वो कहां पर किया है? तो वो है सेवर जिला भरतपुर में। The number option सही उत्तर। बेहतर नंबर प्रश्न है, राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किन जिलों में होता है? राजस्थान में अमेरिकन कपास का उत्पादन किन जिलों में होता है? तो दोस्तों बांसवाड़ा, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर में। बांसवाड़ा, हनुमानगढ़ और श्री गंगानगर में अमेरिकन कपास का उत्पादन होता है। तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा। 73 नंबर प्रश्न है, काजरी का पूरा नाम क्या है? तो दोस्तों काजरी का पूरा नाम है इसमें central arid zone research institute, central arid zone research institute. तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? तो रबी की फसल कौन सी नहीं है? तो वो है चावल। चावल है, ये रबी की फसल नहीं है। सह नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान का गठन कब किया गया था? केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान का गठन कब किया गया था? तो ये किया गया था दोस्तों कब? तो ये है उन्नीस सौ उनसठ में, ठीक है, जिसको अपन काजरी के नाम से जानते हैं ना वो, ठीक है, उन्नीस सौ उनसठ में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट, राष्ट्रीय वर्षा सिंचित क्षेत्र प्राधिकरण स्थित है। राष्ट्रीय वर्षा सिंचित क्षेत्र प्राधिकरण स्थित है, तो ये स्थित है दोस्तों कहाँ पर? तो ये दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। तो इसमें the number option सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नाबार्ड राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुई थी, यानी कि नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को हुई थी। 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को नाबार्ड की स्थापना हुई थी। सह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें 78 नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा जिला जीरा उत्पादन में अग्रणी है? निम्न में से कौन सा जिला जीरा उत्पादन में अग्रणी है? तो वो है दोस्तों इसमें जालोर। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा जालोर। आगे देखिए, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो दोस्तों इसमें देखिए कौन सा सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पे देखिए मूंगफली, मूंगफली फसल है ये दोस्तों, इसमें मूंगफली फसल अलवर, भरतपुर, प्रमुख उत्पादक जिले 2015-16, तो दोस्तों ये इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका, ठीक है। आगे देखिए इसमें 80 नंबर प्रश्न है, तिल किस की फसल है? तिल है ये रबी की फसल है या खरीफ की फसल है या जायद की फसल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें तिल है ये खरीफ की फसल है, तो इसका राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, खरीफ की फसल है। नेक्स्ट है, राजस्थान में जालोर एवं बाड़मेर जिले किस फसल के अग्रणी उत्पादक हैं? तो ये हैं दोस्तों इसमें इसबगोल के, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों वालरा के नाम से, ठीक है। नेक्स्ट है, राजस्थान में सेवन शब्द का संबंध किससे है? तो सेवन है ये घास है और दोस्तों जैसलमेर में पाई जाती है ये घास, ठीक है। दुधारू पशुओं के लिए ये बहुत ज़्यादा सर्वोत्तम है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान में मावठ द्वारा होने वाली वर्षा किस फसल के लिए वरदान मानी जाती है? तो वो है गेहूं के लिए। गेहूं की फसल के लिए दोस्तों वरदान मानी जाती है जो मावठ की जो फसल है वो, ठीक है। आगे देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड है। क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों शुष्क पश्चिमी मैदान। शुष्क पश्चिमी मैदान, छह नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में सरसों के सबसे बड़े उत्पादक हैं। राजस्थान में सरसों के सबसे बड़े उत्पादक हैं वो कौन से हैं? तो वो है श्री गंगानगर अलवर भरतपुर। श्री गंगानगर अलवर भरतपुर, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, पिंक बॉल सॉरी पिंक बॉल वर्ग हाल ही में खबरों में था, ये निम्न में से किस फसल के लिए हानिकारक है? तो ये दोस्तों कपास की फसल के लिए हानिकारक है, सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राज्य की पहली ऑर्गेनिक मंडी किस जिले में खोली गई जाएगी? राज्य की पहली ऑर्गेनिक मंडी किस जिले में खोली जाएगी? तो ये खोली जाएगी दोस्तों कौन से जिले में? तो ये डूंगरपुर में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर डूंगरपुर। 89 नंबर प्रश्न है, एशिया का पहला ओलिव ग्रीन टी संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? एशिया का पहला ओलिव ग्रीन टी संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये किया गया है दोस्तों बस्सी जयपुर में। कहाँ पर? बस्सी जयपुर में स्थापित किया गया है। बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान के लोगों का प्रमुख व्यवसाय क्या है? तो राजस्थान के लोगों का प्रमुख व्यवसाय है वो क्या है? तो वो है दोस्तों इसमें कृषि।
ब नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सरसों उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो दोस्तों सरसों उत्पादन में राजस्थान का भारत में कौन सा स्थान है? तो ये स्थान है दोस्तों प्रथम स्थान है, ठीक है, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, राजस्थान में सोयाबीन के प्रमुख उत्पादक जिले हैं तो वो कौन से हैं? तो वो है कोटा बारा। कोटा और बारा जिले में दोस्तों सोयाबीन का उत्पादन है वो अधिक होता है, ठीक है, याद रखना है आपको। और सोयाबीन की किस्म है पंजाब फर्स्ट टी वन, ठीक है, पूसा सोलह, मैक्स तेरह, गौरव, ये सोयाबीन की किस्में हैं। आगे देखिए इसमें 93 नंबर प्रश्न, इनमें से किस जिले में चावल का उत्पादन होता है? तो चावल का उत्पादन, उत्पादन दोस्तों बूंदी जिले में होता है, सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान में कुल स्वीकृत स्पेशल आर्थिक सेज कितने क्षेत्र कितने हैं? तो दोस्तों कुल स्वीकृत स्पेशल क्षेत्र कितने हैं, यानी कि सेज क्षेत्र कितने हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आठ। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में निम्न में से कौन सी संस्था शीत भंडार गृह और मंडी यार्ड बनाने से समृद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कृषि विपणन बोर्ड, सही नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना के अंतर्गत राजस्थान को केंद्रीय सहायता के रूप में भारत सरकार के प्रतिशत योगदान को बताइए। तो दोस्तों भारत सरकार के प्रतिशत योगदान को बताना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साठ प्रतिशत। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा साठ प्रतिशत। नेक्स्ट है, राजस्थान में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन में किन फसलों को सम्मिलित किया गया है? राजस्थान में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन में किन फसलों को सम्मिलित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गेहूं, दालों, मोटो मोटे अनाज और व्यापारिक फसलों को। The number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी तिलहन की फसल राजस्थान में खरीफ के मौसम में उत्पादित नहीं की जाती है? तो कौन सी तिलहन की फसल है जो राजस्थान में खरीफ के मौसम में उत्पादित नहीं की जाती है? तो वो है दोस्तों सरसों, ठीक है। आगे देखिए 99 नंबर प्रश्न है, राजस्थान की जनसंख्या का कितना प्रतिशत अपनी आजीविका के लिए कृषि और सहायक गतिविधियों पर निर्भर करता है? तो वो है बासठ प्रतिशत, ठीक है, बे नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। राजस्थान के निम्न कृषि तथ्यों पर विचार करके गलत तथ्य की पहचान करें। तो दोस्तों कौन सा इसमें गलत तथ्य है? ठीक है, देखिए कपास का सर्वाधिक उत्पादन गंगानगर हनुमानगढ़ में होता है, बिल्कुल सही है। बाजरे के उत्पादन में देश में प्रथम स्थान है राजस्थान का। परंपरागत रूप से गेहूं है वो खरीफ की फसल, गलत दे रखा है यहाँ पे, ये रबी की फसल है, ठीक है। तो अपना राइट आंसर सही नंबर ऑप्शन हो जाएगा।
तो दोस्तों प्रश्न आपको कैसे लगे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आपने अभी तक Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास में दोस्तों शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।